सुधीर चंद तुम न्याय करो। सुधीर चंद शर्म करो। सुधीर चंद शर्म करो। काशी हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक पंडित मदन मोहन मालवीय जी के जीवन गाथा में लिखित है।
नारी शक्ति। न्याय दो न्याय दो न्याय दो न्याय दो। महामना अमर रहे, महामना अमर रहे। बीसी तुम संवाद करो, कुलपति तेरे शासन में, कुलपति तेरे शासन में, कुलपति तुम शर्म करो, शर्म नहीं तो डूब मरो। आवाज दो, लड़े के।
अभी आप लोग देख रहे होगे ये काशी हिंदू विश्वविद्यालय का परिसर है और महामना जी ने इस बगिया को कितना मेहनत से बनाया, इतने सुंदर सुंदर फूल लगाए, पेड़ पौधे लगाए, इतना बढ़िया शिक्षा का माहौल बनाया, लेकिन ये प्रशासन और वर्तमान वीसी साहब लगातार चुप्पी साधे हुए हैं। विश्वविद्यालय का जो माहौल है वो पूर्ण रूप से बिगड़ चुका है और इस माहौल में क्या हम छात्र पढ़ाई कर सकेंगे जब हमारे सुरक्षा की बात है? ऐसे में चुप्पी साधना कहाँ तक सही है? आइए इस पूरे मामले को जानते हैं। और एक निवेदन है स्टार्टिंग में ही, जितनी भी लड़कियां हैं ये उनके हक की बात है। अगर वो अपनी लड़ाई खुद नहीं लड़ेंगी तो उनके लिए लड़ाई लड़ने कौन आएगा? सोचने वाली बात है। तो मैं चाहूँगा कि मामले को थोड़ा सा शॉर्ट में समझाएं और आपकी क्या मांग है बताएं।
जी, मेरा नाम संतोष कुमार त्रिपाठी है, मैं विधि संकाय का छात्र हूँ और मैं बताना चाहूँगा कि पच्चीस एक दो हज़ार तेईस को छात्रा छात्रा जाती है अपने बी
संतोष मेरा माइक बोलिए, इसमें एक्चुअली माइक ऑलरेडी लगा है। हाँ बोलिए।
जी, अपने छात्रावास से छात्रा निकलती है और उसके उपरांत रानी लक्ष्मीबाई से अपने सामाजिक विज्ञान कला संकाय की ओर जाती है। तभी असीम राय, चूँकि एम के राय का बेटा है, वो हिंदी विभाग के अध्यक्ष रहे हैं और कला संकाय के पूर्व डीन भी रह चुके हैं, तो उनके द्वारा जबरन ही छात्रा के विरोध करने के बावजूद वो जबरन जो है उस छात्रा को बाइक में बिठाता है और यह विश्वास दिलाता है कि मैं आपको सामाजिक विज्ञान संकाय, कला संकाय पर मैं सुरक्षित छोड़ दूंगा। छात्रा बार बार मना करती है, उसके बाद फिर किसी तरह बहला फुसलाकर छात्रा को बैठा लेता है और जहां उसको उचित स्थान जाना होता है उधर ना पहुंचा करके वो अन्यत्र किसी अन्य सुनसान एग्रीकल्चर संकाय की ओर ले जाता है, वहाँ पर उसके साथ अश्लील हरकत की जाती है। जब छात्रा इसका विरोध करती है तो आसपास के जो लोग होते हैं, जो हमारे प्रोक्टोरियल सुरक्षा बोर्ड होती है, वो गार्ड पकड़ते हैं। पकड़ने के उपरांत जो है वो उनके साथ भी मारपीट करता है और यह कहते हुए अपना तर्क रखता है कि मैं अपने, मेरे पिताजी यहाँ पर पूर्व डीन रह चुके हैं, मेरा कोई बाल का बांका कुछ, कोई कुछ नहीं कर सकता। और कहीं ना कहीं वो चीज़ दिखी भी, क्योंकि आज हम पंद्रह दिनों से आ, कुलपति आवास के समक्ष बैठे हुए हैं। कुलपति महोदय कान में तेल डाल करके बैठे हुए हैं। कहीं ना कहीं कुलपति यहाँ पर छात्रों के लिए हैं, किंतु वो एमएमबी में कार्यक्रम कर सकते हैं, संस्कृत यहाँ रणधीर संस्कृत कमक्षा की ओर जा सकते हैं, किंतु कहीं ना कहीं विश्वविद्यालय की ये स्थिति हो गई है कि एक महीने में 10 से अधिक छेड़खानी के मामले, 50 से अधिक छिनैती के मामले और चोरी के कम से कम 100 आए दिन मामले देखने को मिल रहे हैं। कहीं ना कहीं इस पर बीएचयू प्रशासन की संलिप्तता रही, जो जिला प्रशासन के साथ मिलकर के इस केस को कमज़ोर किया गया और कमज़ोर धाराओं में मुकदमा पंजीकृत करके उस आपराधिक अभियुक्त को 24 घंटे के अंदर जो है जमानत दे दी गई। आखिर विश्वविद्यालय प्रशासन ने इस पर कमेटी गठित क्यों नहीं की? दिव्यांग छात्रा का एक मामला प्रधानमंत्री जी के संसदीय क्षेत्र में यह दर्शाता है कि विश्वविद्यालय प्रशासन इन मामलों के लिए कितना गंभीर है। हाँ, तो कहीं ना कहीं ये असामाजिक तत्व वर्ग के लोगों का विश्वविद्यालय में आना और बीएचयू प्रशासन का इस प्रकार का रवैया कहीं ना कहीं एक चिंता का विषय है। और छात्रों के पठन पाठन को लेकर के क्या कहलाता, अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं जब बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ योजना जो केंद्र सरकार और राज्य सरकार की है, तो जब बेटी बचेगी ही नहीं तो पढ़ेगी क्या? तो कहीं ना कहीं केंद्र सरकार और राज्य सरकार भी इस पर चुप्पी साधी हुई है।
आपने ये घटना का संक्षिप्त जानकारी संतोष जी से प्राप्त किया। इस पूरे घटना का जो एक सपोर्ट है वो एक टीवी पे कई बार आप देखे होंगे, श्रीमान जी का भी प्राप्त हुआ है। चाहूँगा कि श्रीमान जी थोड़ा बताएं कि वीसी साहब तक तो आवाज़ पहुंच जा रही है, मोदी जी तक भी पहुंचाई जाए।
नहीं नहीं सर, हम तो सड़क के आदमी हैं, श्रीमान जी तो किले के अंदर हैं। और ये है कि ये बहुत ही जघन्य अपराध है और इसमें मैं चूँकि प्रकरण आप सबों को बताया ही जा चुका है, तो हमारी जो मांगे हैं, पहले चीज़ तो इस मंच के माध्यम से मैं कहना चाहूँगा कि ये जो परसेप्शन क्रिएट किया जा रहा है कि ये केवल दिव्यांगजनों का, दृष्टिबाधित लोगों का आंदोलन है, ऐसा कुछ नहीं है। इस आंदोलन की जो मुख्य मांगे हैं उनमें ये है कि एक proper channelise committee women security के लिए हो, जिसमें कि साइकेट्रिक सलाह भी हो, लीगल एडवाइस भी हो और इस चीज़ को लेकर के घटना के जांच पड़ताल और वो कमेटी भी एफ I F I R के समय छात्राओं के साथ रहे, उनका मनोबल बढ़ाए और विधिक सलाह और तमाम चीज़ें दे। और इसके साथ ही सीसीटीवी कैमरे बढ़ाए जाएं, लाइट्स बढ़ाए जाएं। इस तरह के जो अताताई हैं, ऐसे लोग जघन्य अपराध करने वाले कैंपस में प्रतिबंधित किए जाएं। बीएचयू का जो माहौल ख़राब कर रहे हैं इस तरह के लोग, इस बीएचयू स्वयं उनके खिलाफ मुकदमा दायर करे और इस तरह की जो चीज़ें हैं और इस तरह की लापरवाहियाँ ना हों। छात्राएं जो हैं इस तरह की दृष्टिबाधित छात्राएं, उनको निकटतम छात्रावास भी दिया जाए और जो बाकी छात्राएं हैं उनके यातायात के लिए दृष्टिबाधित छात्राएं उनको साधन उपलब्ध कराया जाए कि वो क्लास तक सही से पहुंच सकें। तो हम लोग के जो दो मेन मोटिव हैं, एक तो ये वुमेन सिक्योरिटी और दिव्यांग फ्रेंडली, यानी कि महिलाओं के लिए पूर्णतया सुरक्षित, वैसे सबके लिए सुरक्षित हो, सुरक्षा के चाक चौबंद होने चाहिए और विशेष रूप से महिलाओं के लिए सुरक्षित और दिव्यांग लोगों के लिए भी अनुकूल वातावरण बने इस बीएचयू में। तो ये हम लोगों की मांगे हैं, हम लोगों की मुख्य बातें हैं। और आपसे भी आग्रह करेंगे कि आप यहाँ आ पाएँ, यहाँ आ करके अदरवाइज सोशल मीडिया पर लिख करके अपनी अभिव्यक्ति करके इन चीज़ों पर बात करें। और ये समय है दे मतलब इस समय समझिए कि 2017 में इतना बड़ा आंदोलन हुआ नारी सुरक्षा को लेकर के, उसके बाद भी लगातार अभी हम लोग यहाँ प्रोटेस्ट कर रहे हैं। कल भी नरिया गेट पर छेड़खानी हुई, उसके लिए प्रॉक्टर बोर्ड क्या शिकायत गई। कुछ दिनों पहले एमएमबी के पास इस तरह की घटना हुई। तो ये हमारा जो बीएचयू परिसर है, इसमें दुर्भाग्य की बात यह है कि देखिए, मैं कहूँगा ऐसा नहीं कि प्रशासन बात करने नहीं आ रहा है, लगातार हमसे प्रॉक्टोरियल बोर्ड और कुछ लोगों के माध्यम से संपर्क साधने की कोशिश हो रही है। इकतीस एक दो हज़ार इकतीस को चीफ प्रॉक्टर ने लिखित रूप में आश्वासन दिया कि ऑनरेबल वाइस चांसलर आपसे दो तारीख तक मिलेंगे, आप धरना हटा लीजिए। तो छात्र छात्राओं के सहमति से दो दिन के लिए प्रोटेस्ट स्थगित किया गया कि ठीक है, एक प्रोसीजर है और रिस्पेक्ट ऑफ डिग्निटी है अपने वाइस चांसलर की, तो हम प्रोटेस्ट ख़त्म करके बात करेंगे। लेकिन फिर दो तारीख को ये कहा गया कि कोई ऐसा महत्वपूर्ण निर्णय नहीं इस मामले से रुका है कि वाइस चांसलर आपसे मिले, वो अभी तीन दिन बाद दिल्ली जाएंगे और वहाँ से आएंगे तो आपको गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार में से समय देने पर मिलने पर विचार करेंगे। इस तरह की बातें हुई। और अभी भी हमसे कहा जा रहा है, जबकि वाइस चांसलर साहब को आए हुए तीन दिन हो गए, कि आप पहले प्रोटेस्ट ख़त्म करें तब आपसे वाइस चांसलर बात करेंगे। हमारा ये कहना है कि हम तो इस प्रोसीजर को एक बार फॉलो कर चुके हैं, तो हम फिर कैसे विश्वास करें, जबकि उस समय लिखित आश्वासन दिया गया था।
और मैं कहना चाहूँगा कि प्रोटेस्ट से ही हमें आज़ादी मिली है, प्रोटेस्ट से ही इमरजेंसी के बाद देश पुनर्स्थापित हुआ था, प्रोटेस्ट के बाद ही corruption India against the corruption के बाद इतना बड़ा मूवमेंट बना था, और भी तमाम चीज़ें प्रोटेस्ट से हुई हैं। प्रोटेस्ट के बाद ही किसानों को सफलता मिली थी। तो तमाम चीज़ें प्रोटेस्ट से हुई हैं। प्रोटेस्ट करना हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है। तो हम इस चीज़ के खिलाफ जो लड़ाई लड़ रहे हैं, हम BHU के छात्र हैं और हम बात करना चाहते हैं, संवाद करना चाहते हैं और सुरक्षा पर और दिव्यांगजनों के अनुकूल वातावरण के लिए कुछ कड़े उपाय चाहते हैं, ठोस कदम चाहते हैं, जिससे कि आगे आने वाले भविष्य में इस तरह की घटनाओं पर पूरी तरीके से लगाम लगाया जा सके। Thank you.
साथ ही साथ और लोग से हाँ रखिए अपनी बात आप भी।
आ, मेरा नाम सोनिया है और मैं इस काशी हिंदू विश्वविद्यालय में शोध छात्रा हूँ। मैं वैसे तो आपको संतोष जी ने और अभय भैया ने बहुत कुछ चीज़ें बता दी हैं, लेकिन मैं बस सिर्फ यही कहना चाहूँगी कि हमारी जो महिला सुरक्षा की मांग है वो प्रमुख मांग है। मैं चाहती हूँ कि आपके चैनल के माध्यम से सभी लड़कियाँ इस बात को सुनें और हमारा सपोर्ट करें। दूसरी बात, दिव्यांगजन अनुकूल वातावरण हमारी दूसरी मांग है और इसके अलावा जो उस पीड़िता के संबंध में हमारी मांग है वो न्यायपालिका से तो हम आशा करते ही हैं कि उनको न्याय दे, लेकिन BHU प्रशासन से भी हमारी एक मांग है कि उस बच्ची को या तो BHU प्रशासन एक निष्पक्ष वकील दे, लेकिन अगर बच्ची को और उसके अभिभावकों को विश्वास नहीं होगा उस वकील के प्रति तो फिर हमारी जो यहाँ की डीन है, सोशल फैकल्टी की डीन वृंदा मैम, वो शुल्क वहन करेंगी अगर बच्ची प्राइवेट वकील करती है तो। ऐसा इसलिए क्योंकि जब हम लोगों ने कई बार कोशिश की मैम को कह कह के कि उस बच्ची का छात्रावास स्थानांतरित कर दिया जाए, किंतु महोदया की लापरवाही थी और उनकी ये तानाशाही थी कि उन्होंने उसका छात्रावास स्थानांतरित नहीं किया, उसे ओल्ड बी वन छात्रावास में रखा गया, जिसमें कि ना तो सुरक्षा के पर्याप्त इंतजाम है और ना ही वहाँ पर रास्ते में कोई सुरक्षा है। यही कारण है कि उसके साथ रानी लक्ष्मीबाई छात्रावास चौराहे के पास ये घटना घट सकी। सो इसलिए मैम कहीं ना कहीं इसके लिए उत्तरदायी हैं, इसलिए मैम को अपने उत्तरदायित्व को समझना चाहिए, अपनी त्रुटि को समझना चाहिए और उस बच्ची के जो आर्थिक सहायता है केस लड़ने लड़ने के लिए वो उपलब्ध करानी चाहिए, क्योंकि वो बच्ची गरीब घर से है और आपका ये कर्तव्य है, क्योंकि आपने लापरवाही की है, इसलिए वृंदा डीन मैम को उनको उनको पैसा देना चाहिए। मैं तो बस यही कहूँगी, बाकी तो हमारे बड़े भाइयों ने बता ही दिया है। धन्यवाद।
प्रशासन से एक सवाल है कि क्या प्रशासन से जुड़े हुए किसी के घर की बेटी होती तो क्या वो इसी तरीके से शांत रहते, चुप्पी साधे होते?
और मैं अक्सर बोलता हूँ कि जब 300 लड़कियाँ सेलेक्ट होके आती हैं तो पीछे लाखों लड़कियाँ छूट जाती हैं। अगर आप इस तरीके से सुरक्षा का माहौल बना के रखते हो और ये चीज़ें मीडिया में जाती हैं, लोग उसको सुनते हैं, तो निश्चित तौर से गार्जियन यही समझेगा कि माहौल ख़राब है, वो अपनी बेटियों को बाहर ना भेजे। तो विशेष प्रशासन की जिम्मेवारी है, विश्वविद्यालय वीसी साहब को सोचना चाहिए कि इस पर तत्काल प्रभाव से कार्रवाई करें, इनकी बातों को सुनी जानी चाहिए। और जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ पे अगर बहुत दूर के हो तो आप ऑनलाइन जो भी सोशल मीडिया यूज़ करते हो, आप एक आज ईमानदारी से पोस्ट ज़रूर लिखना और ट्विटर पे BHU VC साहब, BHU ऑफिशियल, योगी जी, मोदी जी, महिला सुरक्षा आयोग, जितने सारे लोग हैं इन सबको टैग कीजिए और अपना पोस्ट रखिए। मैं एक लिंक डाल भी दूंगा ऑनलाइन ट्विटर के लिए, आप उस पर भी अपना समर्थन दीजिए। और बाकी जो लोग विश्वविद्यालय में हैं, उपस्थित हैं, वो यहाँ आके अपना उपस्थिति दर्ज कराएं और इनका समर्थन दें। एक्चुअली ये आपका समर्थन है। इस वीडियो को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मामले को पता चल सके। और धन्यवाद।